कौन चपड़गंजू बोला है जी? देखिए, चपड़गंजुओं की फौज जो है जनता दल यूनाइटेड में भरी पड़ी है। देखिए, बिहार की पब्लिक तो पहले से जागरूक है, जागरूक है तभी ना इनको 43 पर पहुंचा दिया कि हमको मुख्यमंत्री रह दीजिए हुजूर, हमको मुख्यमंत्री रह दीजिए। मुख्यमंत्री नहीं रह दीजिएगा तो हम क्या करेंगे माई बाप? तो नाक रगड़ रहे हैं, नैतिकता जरा सा भी और लोक और लाज बची नहीं है माननीय मुख्यमंत्री जी में। तो देखिए कि उनके प्रवक्ता थे, उनका बयान आया कि बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते, तो लगातार अब इनके पार्टी में कोई रहना नहीं चाहता है। उन चपड़गंजुओं की फौज से भी मैं कहता हूं, ललकारता हूं, न्योता देता हूं कि बहस कर लें, विकास पे बहस कर लेना, ये जो आंकड़ा पेश करते हैं तो बहस कर लें। आने वाले समय में आप देखिएगा पंकज जी, जनता दल यूनाइटेड नाम का कोई पॉलिटिकल पार्टी बिहार के अस्तित्व में नहीं रहेगा।
नमस्कार, जनता जंक्शन में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज। देखिए, मुख्यमंत्री कुमार को लेकर के राष्ट्रपति बनने की चर्चा तेज चल रही थी और मुख्यमंत्री Nitish Kumar की पार्टी के प्रवक्ता जो हैं नीरज कुमार, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये जानकारी दी कि बिहार में जो है जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर के कोई भी मतभेद नहीं है, ये यहाँ तक कि कोई ज़रूरत ही नहीं है और जो लोग कहते हैं उनको जानकारी नहीं है कि बिहार में हमने कितना जागरूक काम किया। और वहीं एक पत्रकार से बात करते हुए chirag paswan के लिए चंडूखाना शब्द का प्रयोग किया है पूर्व मंत्री नीरज कुमार से। इन सभी मामलों पर हम बात करेंगे। लोजपा रामविलास के प्रवक्ता हैं चंदन सिंह। चंदन जी, आपके नेता के लिए नीरज कुमार चंडूखाना शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
कौन चपड़गंजू बोला है जी? देखिए, चपड़गंजुओं की फौज जो है जनता दल यूनाइटेड में भरी पड़ी है। इनको ये भी नहीं मालूम है कि जन जनसंख्या नियंत्रण का ये जो ढोल पीट रहे हैं कि आंकड़ा इतना कम आ गया है बिहार में, तो कहाँ ये जा, जागरूकता फैलाए हैं। देखिए, बिहार की पब्लिक तो पहले से जागरूक है, जागरूक है तभी ना इनको 43 पर पहुंचा दिया। बिहार की पब्लिक जागरूक है तभी ना इनको 43 पे पहुंचा दिया।
फिर भी सत्ता में है ना।
देखिए, सत्ता में तो भारतीय जनता पार्टी के पैर में नाक रगड़ रहे हैं कि हमको मुख्यमंत्री रह दीजिए हुजूर, हमको मुख्यमंत्री रह दीजिए। मुख्यमंत्री नहीं रह दीजिएगा तो हम क्या करेंगे माई बाप? तो नाक रगड़ रहे हैं, नैतिकता जरा सा भी और लोक और लाज बची नहीं है माननीय मुख्यमंत्री जी में। तो माननीय मुख्यमंत्री जी को जरा सा भी शर्म अगर लगता तो तुरंत इस्तीफा दे देते कि एक ही परिवार का 5 सदस्य फांसी पर झूल गया। इन्हीं के गृह जिला का एक बच्चा इनके गाल पे ऐसा तमाचा मारा कि इनके शिक्षा व्यवस्था का पोल खोल के रख दिया। तो लगातार तो बिहार में अपराध नंबर एक पर है। तो क्या बात करेंगे आप, इनके पार्टी में देखिए भगदड़ मचा हुआ है। आप भगदड़ सुनिए सुनिए,
भगदड़ कैसे न्याय के साथ, न्याय के साथ विकास कर रहे हैं, एक एक कार्यकर्ता जो है जमीन, जमीनी स्तर पर काम कर रहे हैं।
देखिए विकास नाम का वो कौन व्यक्ति है, अब वो दिखाई नहीं पड़ रहा है बिहार में, अब उसको खोजा जा रहा है।
ये कैसे कह सकते हैं कि पार्टी में, पार्टी में भगदड़ मचा हुआ है?
अब इसको खोजा खो, भगदड़ मचा हुआ है लगातार। देखिए चार इनके जो पदाधिकारी थे अभी इस्तीफा दिए, तब बाद में आनंद फानंद में ये लोग निकाला है। वो भी देखिए एक उनके प्रवक्ता थे, उनका बयान आया कि बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते। तो लगातार अब इनके पार्टी में कोई रहना नहीं चाहता है, क्योंकि इतना झूठ इन लोगों ने जनता से बोल दिया है कि बहुत विकास किया है, बहुत कुछ किया है, पता नहीं हमने कितना कुछ किया है। अगर कितना कुछ किए रहते तो बिहार में रोजगार का बात क्यों नहीं करते हैं? इसी बीपीएससी में प्रश्न पत्र लीक कर जाता है, उसके बाद भी प्रश्न पत्र लीक किया तो लगातार। और यहाँ के तो जो बेरोजगार नौजवान हैं वो तो दिया लेके खोज रहे हैं कि कोई जनता दल यूनाइटेड का कार्यकर्ता नेता दिखाई दे। ये लोग बाहर निकलता है तो बताता है कि जनता दल यूनाइटेड का ये लोग कार्यकर्ता है, क्या कि कोई ठीक है सोट देगा, पब्लिक सोट देगा, तो डर भी है। तो लगातार इस तरीके का ये लोग टीका टिप्पणी करता है। कुछ है तो नहीं बोलने के लिए, कुछ रहे तब ना। हम तो पचहत्तर, हम तो आपके माध्यम से कई बार कहा, और उन चपड़गंजुओं की फौज से भी मैं कहता हूं, ललकारता हूं, न्योता देता हूं कि बहस कर लें, विकास पे बहस कर लेना। ये जो आंकड़ा पेश करते हैं तो बहस कर लें कि बिहार में आपने कितना कुछ किया है, तो ये तो दिख रहा है, पूरे बिहार में दिख रहा है। कहीं भी आप, आप जाएंगे तो माननीय मुख्यमंत्री जी का जो विकास का कारनामा है कि हर जगह चीख चीख कर पता चल रहा है। पूरे देश में आपने क्या छवि बना दिया है बिहार का कि यहाँ प्रश्न पत्र लीक कर जाते हैं। कैसे हो जाता है? बिना सत्ता के संरक्षण में कौन लोग पकड़ा रहे हैं, कौन लोग पकड़ा रहे हैं? तो ये सब देखने की जरूरत है। माननीय मुख्यमंत्री जी देखिए अभी अपने हवा महल से निकलते नहीं हैं। पांच, एक ही परिवार के पांच लोग आत्महत्या कर लेता है गरीबी के वजह से। तो बिहार में भूखमरी, भूखमरी गरीबी इतना बढ़ गया है कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस सब पर ध्यान नहीं दे रहे हैं।
अच्छा ये बताइए, उनके नेता को निकाला गया है, चाहे वो अजय आलोक हो, प्रवक्ता हो या फिर कोई और नेता को, तो इन लो, इन लोगों ने उनका तर्क है कि पार्टी विरोधी काम किया है, तो कैसे कह सकते हैं एक तरफ आरसीपी सिंह को उस तरह से राज्यसभा नहीं भेजना, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए इनका इंटरनल विषय है, लेकिन इनके पार्टी में भगदड़ मचा हुआ है, गिरोह, बहुत सारा गिरोह बना हुआ है।
तो गिरोह जब आपस में टकराता है तो स्वाभाविक है इस तरीके का। आने वाले समय में आप देखिएगा पंकज जी, जनता दल यूनाइटेड नाम का कोई पॉलिटिकल पार्टी बिहार के अस्तित्व में नहीं रहेगा। मैं दावे के साथ कह देता हूं, माननीय मुख्यमंत्री जी का जो ग्राफ इतनी तेजी से गिर रहा है कि यहाँ के नौजवान माननीय मुख्यमंत्री जी का नाम तक सुनना पसंद नहीं करते हैं। ये और इनको कोई विकास से कोई मतलब भी नहीं है, कभी विकास की कोई चर्चा नहीं करते हैं, बस थोथी दलील और दिखावा, विकास का दिखावा। ये कभी जा रहे हैं काकोलत जा रहे हैं, कभी कहीं कुछ जा रहे हैं देखने के लिए। ये लगातार भागलपुर में पुल गिरा, एक और कहीं अभी स्ट्रक्चर गिरा हुआ है, तो लगातार। और इनके बिहार सरकार के का कोई भी योजना धरातल पर नहीं उतर रहा है, भ्रष्टाचार फैला हुआ है। यहाँ शराबबंदी का आप वैसे ही ले लीजिए, तो कोई भी योजना राज्य सरकार का धरातल पे नहीं उतर रहा है। लूट मचा हुआ है, हर एक विभाग में लूट मचा हुआ है। ना रोजगार का बात करना है, ना शिक्षा का बात करना है, ना स्वास्थ्य का बात करना है, किसी भी तरीके का जागरूकता अभियान भी नहीं है। मतलब आप समझ लीजिए कि बिहार जो है वो राम भरोसे है।
अच्छा ये बताइए, जनसंख्या नियंत्रण कानून पे आपकी पार्टी का क्या स्टैंड है?
देखिए, हम लोग भी चाहते हैं कि जनसंख्या नियंत्रण हो, इस पर कानून भी बने, लेकिन सबसे बड़ी चीज है कि कानून आप किसी भी विषय में बना दीजिएगा, ओवरऑल उसका पालन जनता को करना है। तो जागरूकता बहुत जरूरी चीज है, राज्य सरकार इसी में पीछे रह जाती है। और देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी को तो ये बराबर लगता है कि उनसे बड़ा जानकार बिहार में कोई नहीं है, तो जो विकास बिहार में हुआ है वही किए हैं। तो यहाँ को, यहाँ के पब्लिक को माननीय मुख्यमंत्री जी मूर्ख समझते हैं।
तो यहाँ के पब्लिक को मुख्यमंत्री मूर्ख समझते हैं, क्योंकि जिस तरह से जनसंख्या नियंत्रण कानून पे अपने तर्क दिए कि हमने जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर के बहुत काम किया है, बहुत जागरूक फैला जागरूकता अभियान चलाया है, और इसको लेकर के नतीजे भी कल जो है नीरज कुमार प्रकाशित किए कि नतीजा क्या है। और आगे आने वाली राजनीति में देखना होगा कि क्योंकि जिस तरह से बीजेपी और जेडीयू एक दूसरे के विरोध खड़े हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून पे, तो क्या इस पर कानून बनता है या नहीं, या फिर सिर्फ आपसी बयानबाजी पे ही ये थम जाती है। बहरहाल आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।